इस वीडियो का टॉपिक है measurement in feet using ruler. Ruler को इस्तेमाल करते हुए फीट में मेजरमेंट कैसे करते हैं ये हमने सीखना है। सबसे पहले हम देखेंगे कि रूलर की मदद से फीट में मेजरमेंट कैसे करते हैं। ये हमारे सामने दो तरह के रूलर हैं, इनको स्केल भी कहते हैं। पहले रूलर के ऊपर लिखा हुआ है सी एम यानी सेंटीमीटर। तो इस रूलर में क्या होता है, हम जानते हैं कि जिस रूलर में सेंटीमीटर में मेजरमेंट हो वहाँ पे हर दो डिजिट के दरमियान जो फासला होता है उसको मज़ीद टेन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया होता है। अगर हम इसको काउंट करें, one two three four five six seven eight nine ten, तो किसी भी दो नंबर के दरमियान जो डिस्टेंस है उसको टेन इक्वल पार्ट्स में अगर डिवाइड किया हो तो वो रूलर शो करता है सेंटीमीटर्स को, यानी उस रूलर के ऊपर जो मेजरमेंट्स हैं वो सेंटीमीटर में दिए होंगे। अगर सी एम ना भी लिखा हो तो इसको काउंट करके हम पता कर सकते हैं। ये नीचे दूसरी रूल दूसरा रूलर है। अब अगर हम इसको देखें तो यहाँ पे हर दो नंबर के दरमियान डिस्टेंस को काउंट करते हैं। मिसाल के तौर पे मैं वन और टू के दरमियान डिस्टेंस को काउंट करती हूँ। One two three four five six seven eight. तो इस रूलर में किसी भी दो नंबर के दरमियान जो फासला है उसको एट इक्वल हिस्सों में तकसीम किया हुआ है। तो ऐसे रूलर को हम कहते हैं, इसके ऊपर जो मेजरमेंट दिए होते हैं वो इंचेस में दिए होते हैं, I N यानी इंचेस। तो आज हम इस रूलर की मदद से मेजरमेंट करेंगे क्योंकि 12 इंचेस को मिलाते हैं जब तो वो बन जाता है वन फी वन फुट। 12 इंचेस किसके बराबर होता है? वन फुट के बराबर होता है। तो जब हमने फीट में मेजरमेंट करने हों तो उस वक्त हम क्या करते हैं, हम इस रूलर का इस्तेमाल करते हैं। फुट का प्लूरल फीट है और सिंगुलर हो तो फुट कहा जाता है। तो 12 इंच किसके बराबर होगा? वन फुट के बराबर होगा। अब हम रूलर की मदद से इस टेबल को मेजर करते हैं। फीट में हम तब मेजर करते हैं जब हमारे पास ज़्यादा बड़ी चीज़ें हों। जैसे ये एक टेबल बहुत बड़ा चीज़ बड़ी चीज़ है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फीट में इसको मेजर करेंगे। तो अब इसको मेजर करने के लिए हम स्केल ले आते हैं।
तो ये जो स्केल हम ले आ रहे हैं ये क्या है? ये मेजर कर रहा है इंचेस में। इस स्केल के ऊपर अगर हम देखें तो 12 इंचेस तक लिखा हुआ है। 12 इंच मिलके क्या बनता है? वन, वन फुट बनता है 12 इंच। अब हमने जब दो स्केल्स यहाँ पे रखे हैं तो ये टेबल मुकम्मल कवर हो गया, यानी इस टेबल की लंबाई दो स्केल के बराबर है और हर स्केल पे 12 इंचेस लिखे हुए हैं। इसका मतलब यानी इस स्केल का 12 इंच का मतलब ये वन फुट है, तो यहाँ पे मैं लिख रही हूँ वन फुट, एफ टी यानी फुट, और दूसरा ये स्केल भी शो कर रहा है वन फुट को। तो वन फुट प्लस वन फुट कितने हो गए? टू फीट हो गए। इसका मतलब इस टेबल की लंबाई कितनी है? इसकी लंबाई टू फीट के बराबर है, एफ टी यानी फीट। तो जब हमने इसको मेजर किया रूलर की मदद से तो इसकी लंबाई आई है टू फीट। अब हमारे सामने एक लंबी सी बार है, इस बार को हमने मेजर करना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, स्केल लेते हैं और यहाँ पे रखते जाते हैं, इसके साथ साथ इस तरह से रखते जाएंगे। इसके लिए हमें लाइन लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये सीधी एक बार है जिसकी लाइंस, जिसका कोना बिल्कुल सीधा है, इसलिए मैंने इसके सीध में ये स्केल रख दिया है। इसी तरह एक और स्केल रख देंगे क्योंकि इसने कंप्लीट कवर नहीं किया। तो जब हमने दूसरा स्केल रखा तो ये बार मुकम्मल कवर हो गया और ये हमने 12 इंच के दो स्केल रखे हैं। तो 12 इंच का एक स्केल किसको शो करता है? एक फुट को शो करता है। तो ये है वन फुट। फुट के लिए मैं एफ टी लिख रही हूँ, एफ यानी एफ टी यानी फुट, एफ टी। और इसी तरह से ये भी वन फुट है तो यहाँ पे भी मैं लिख रही हूँ वन एफ टी। तो वन फुट प्लस वन फुट किसके बराबर होगा? वन फुट प्लस वन फुट बराबर होगा टू फीट के। तो इसका मतलब इस बार की क्या लंबाई है? टू feet, एफ टी यानी फीट। तो इस बार की लंबाई टू फीट के बराबर है। तो इस तरह से हम रूलर की मदद से चीज़ों को फीट में मेजर कर सकते हैं। आज हमने सीखा measurement in feet using ruler.